Federal Bank जो कि Rakesh Jhunjhunwala जी के portfolio का हिस्सा है पिछले कई सालों से, और प्राइवेट सेक्टर बैंक का ये शेयर देखा जाए तो एक कंपाउंडर बन के उभरा है पिछले 10 सालों के अंदर। और ये शेयर 2013 के अंदर लगभग तीस रुपये का हुआ करता था और आज लगभग एक सौ पैंतीस रुपये का ये शेयर का भाव है। Federal Bank कभी भी आपको बहुत ज़्यादा न्यूज़ में भी नहीं दिखाई देगा और यही कारण है लोगों का Federal Bank पर फोकस थोड़ा सा कम रहता है। पर Federal Bank की जो परफॉर्मेंस है वो बड़ी कांस्टेंट रही है, जिसके कारण आप देखें फेडरल, Federal Bank की जो एसेट क्वालिटी रही है वो हमेशा मेंटेन रही है और इस बैंक ने पैसा बनाकर ही दिया है। अगर बैंक की आप रिटर्न ऑन इक्विटी भी देखें तो वो भी डबल डिजिट में ही मेंटेन रही है। अगर हम बैंक के कुछ पॉइंट्स भी देखें तो हमें पता लगेगा कि Rakesh Jhunjhunwala जी ने इस बैंक को अपने portfolio में शामिल क्यों किया हुआ है। 2013 के अंदर ये बैंक लगभग साढ़े आठ सौ करोड़ रुपए का प्रॉफिट बना रहा था। आज इस बैंक का लगभग छत्तीस सौ करोड़ रुपए के आसपास का प्रॉफिट होगा इस साल के अंदर। तो ये, ये बता रहा है कि बैंक ने जो है शानदार ग्रोथ दिखाई है। जब बैंक का प्रॉफिट लगभग चार गुना हो सकता है तो बैंक के और रेशोज़ में तो बहुत तेज़ी आई होगी। तो आज की इस जर्नी में मैं आपके साथ Federal Bank का complete analysis करूंगा और साथ ही साथ जो हमारी कंपाउंडिंग सीरीज़ है कि जिसमें हम ये डिस्कस कर रहे हैं कंपाउंडिंग स्टॉक को भी portfolio में शामिल करना चाहिए, उसका भी विस्तार करूंगा। चलिए video को शुरू करते हैं। अगर Federal Bank की लोन बुक की बात करें या बिजनेस की बात करें तो Federal Bank रिटेल सेक्टर को अपना लोन बांटता है, एग्रीकल्चर सेक्टर में लोन बांटता है, एमएसएमई सेक्टर को लोन बांटता है, साथ ही साथ कमर्शियल व्हीकल को से रिलेटेड भी लोन बांटने का काम जो है Federal Bank कर रहा है। और Federal Bank होलसेल बैंकिंग का भी कारोबार करता है और होलसेल बैंकिंग के अंदर बैंक का जो मेन फोकस है वो कॉरपोरेट बैंकिंग पर है। कॉरपोरेट बैंकिंग के अंदर अगर बैंक की लोन बुक देखें तो लगभग सड़सठ हज़ार एक सौ चालीस करोड़ रुपए की। और अगर हम बैंक के गोल्ड लोन बिजनेस की बात करें तो बैंक का गोल्ड लोन बिजनेस काफ़ी अट्रैक्टिव भी लगता है, क्योंकि इस पर बैंक को जो है लगभग दस परसेंट की यील्ड मिलती है। कहने का मतलब इस पर बैंक लगभग दस परसेंट का ब्याज ग्राहक से लेता है। बैंक के पास लगभग पचपन टन के करीब सोना भी इस समय अपने पास बैंक के पास अवेलेबल है, जो कि बैंक ने ग्राहकों का मॉर्गेज किया हुआ है। और साथ ही साथ बैंक जो अगर देखा जाए तो सौ रुपये का सोना लेकर लगभग सत्तर रुपये का उस पर लोन प्रोवाइड कराता है, जिससे बैंक का एलटीवी देखा जाए तो लगभग इकहत्तर परसेंट के करीब मेंटेन है। और अगर बैंक के इस समय ग्रीन portfolio की बात करें, कहने का मतलब रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड अगर portfolio की बात करें तो बैंक का portfolio इस समय लगभग पैंतीस सौ करोड़ रुपए के आसपास है, जिसको बैंक ये बता रहा है कि दो हज़ार पच्चीस तक बैंक का ये portfolio लगभग तेरह हज़ार करोड़ रुपए के पास होगा। तो बैंक पावर सेक्टर में रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर भी काफ़ी फोकस होकर काम कर रहा है। और बैंक इस समय अगर देखा जाए तो इंश्योरेंस सेक्टर के अंदर भी अपने कारोबार को चला रहा है, जहां से भी बैंक को एक अच्छी कमाई आ रही है। एक नज़र बैंक के पिछले पाँच क्वार्टर के फाइनेंशियल्स पर डालते हैं, जिससे हमें कुछ शॉर्ट टर्म में भी बैंक को लेकर काफ़ी कुछ पता लगेगा। अगर हम देखें तो बैंक का जो डिपॉजिट है वो जून 2022 से लेकर जून 2023 के बीच में काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है। बैंक का डिपॉजिट जून 2022 के अंदर लगभग एक लाख तिरासी हज़ार तीन सौ पचपन करोड़ रुपए के पास था, जो कि इस समय लगभग दो लाख बाईस हज़ार चार सौ छियानवे करोड़ रुपए के करीब जा चुका है। और यहीं अगर बैंक के हम लोन की बात करें, लोन बुक की बात करें, जो कि जून 2022 के अंदर एक लाख इक्यावन हज़ार छः सौ नवासी करोड़ रुपए की थी, वो लगभग अब एक लाख तिरासी हज़ार पाँच चार सौ सतासी करोड़ रुपए के आसपास की हो गई है। रिटर्न ऑन इक्विटी बैंक का लगभग डबल डिजिट में मेंटेन रहता है, जो कि जून 2022 के में लगभग 13 परसेंट के आसपास था, वो करंट में अगर अब देखा जाए तो लगभग 15 से 16 परसेंट के बीच में चल रहा है। रिटर्न ऑन एसेट्स बैंक का 1.10 के करीब था जून 2022 में, वो इस समय 1.30 है, जो कि 1 के प्लस ही रेगुलर मेंटेन रहता है। यहीं अगर बैंक के ग्रॉस एनपीए की बात करें तो वो अगर फिगर्स में देखें तो लगभग चार हज़ार एक सौ चौरासी करोड़ रुपए है, जो कि जून 2022 में लगभग 2.69 परसेंट था, वो अब घटकर 2.38 है, वो भी बैंक का जो है एक मेंटेन लेवल पर ही चलता है। यहीं अगर बैंक के नेट एनपीए की बात करें तो वो एक परसेंट के नीचे चल रहा है। वो जून 2022 में जब बैंकों के पिछले दौर में अगर देखे जाए तो बैंक के जिस तरीके से एनपीए बढ़े थे, उस समय भी बैंक का जो नेट एनपीए 0.94 था, वो इस समय लगभग 0.69 है। अगर हम बैंक का कॉस्ट टू इनकम रेशो देखें तो वो भी बैंक का जो है 52.68 परसेंट था, वो इस समय लगभग 50.87 परसेंट है। ये भी बैंक का लगभग मेंटेन ही चलता है। प्रोविज़न कवरेज रेशो बैंक ने अपना बढ़ाया है। बैंक कहने का मतलब अगर पिछला कुछ लोन जो एनपीए भी है उसको घटाना चाहता है तो प्रोविज़न कवरेज रेशो अगर बैंक का देखें तो पैंसठ परसेंट से बढ़कर लगभग सत्तर परसेंट के करीब आया है। और यहीं अगर बैंक के नेट इंटरेस्ट मार्जिन की बात करें तो वो थ्री प्लस की रेंज में रेगुलर चलता है, जो कि मेंटेन भी रहता है बैंक की तरफ से और रेगुलर बेसिस पर। अगर बैंक की नेट इंटरेस्ट इनकम की बात करें तो वो पिछले चार पाँच क्वार्टर के अंदर 1605 करोड़ से बढ़कर 1919 करोड़ के आसपास पहुंची है। और यहीं बैंक के अगर नेट प्रॉफिट की बात करें तो 601 करोड़ से बढ़कर लगभग आठ सौ चौवन करोड़ रुपए के आसपास है। और बैंक के अगर कासा रेशो की बात करें तो लगभग 30 प्लस की रेंज में कासा रेशो भी मेंटेन है। और बताया ये भी जा रहा है बैंक की तरफ से, बैंक अब हर साल लगभग 100 प्लस ब्रांचें हर साल खोलेगा। और करंट में अगर इस समय देखा जाए तो बैंक के पास लगभग 1300 प्लस ब्रांचें इस समय भी बैंक के portfolio में शामिल हैं, जो बैंक इस समय कारोबार कर रहा है।
तो बैंक आने वाले समय में ब्रांचों को लेकर भी काफ़ी बड़े प्लान के साथ काम कर रहा है। जैसा मैंने आपको बताया, बैंक एक कांस्टेंट परफॉर्मर बैंक है और यही कारण है कि बैंक जो है कंपाउंडर बनकर पिछले 10 सालों में उभरा है बाजार के अंदर। और बैंक का शेयर तीस रुपये से लेकर आज एक सौ पैंतीस रुपये का भी हुआ, क्योंकि बैंक ने अपनी हमेशा एसेट क्वालिटी को मेंटेन रखा है, बैंक ने अपनी लेंडिंग क्वालिटी को मेंटेन रखा है, क्योंकि फाइनेंस सेक्टर के अंदर पैसा बांटना आसान बहुत है, लेकिन उसको बाजार से लाना बड़ा मुश्किल है। और जिन बैंकों के पास ये आइडेंटिफिकेशन शुरू से रहा है कि इस हमें अपना पैसा किस जगह पर बांटना है, उन बैंकों की क्वालिटी हमेशा ही अच्छी रही है। तो Federal Bank का रेगुलर परफॉर्म करने का कारण भी ये एक बहुत बड़ा रहा है कि बैंक ने जो है हमेशा अपने बिजनेस पर फोकस होकर काम किया है। और ये सब कहीं ना कहीं एक बहुत बड़े कारण है जिस समय ये पता लगता है कि Rakesh Jhunjhunwala जैसे एस इन्वेस्टर भी आज की डेट में भी Federal Bank में स्टे इन्वेस्टेड हैं और उन्होंने अपनी स्टेक पिछले समय में बढ़ाई है, क्योंकि Federal Bank ने जिस तरीके से रेगुलर परफॉर्मेंस की है उस हिसाब से ये एक लॉन्ग टर्म portfolio स्टॉक है। और हमेशा हम लोगों को शॉर्ट टर्म मल्टी बैगर्स ना ढूंढकर अपने portfolio में लॉन्ग टर्म कंपाउंडर्स को भी रखना चाहिए, क्योंकि वो भी आने वाले समय में मल्टी बैगर बन के ही उभरते हैं और इनमें रिस्क कम होने के कारण हमारे पैसे का नुकसान होने का चांस भी कम रहता है। Federal Bank का जो मैंने आज आपके सामने एनालिसिस किया है उसका एक ही कारण है कि हमें जो है कांस्टेंट कंपाउंडर्स पर फोकस करना चाहिए और portfolio में इन शेयर्स को भी हिस्सा देना चाहिए। और ना जाने कितने ऐसे शेयर्स हैं या कंपनी हैं जो कि कांस्टेंट कंपाउंडर्स हैं, जो कि मैं आपके सामने आगे भी लाने की कोशिश करता रहूँगा। आशा करता हूँ Federal Bank को लेकर आज आपको काफ़ी कुछ पता लगा होगा और Federal Bank को आप जो है एक लॉन्ग टर्म कंपाउंडर के रूप में ही देखेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। नमस्कार।